नमस्कार दोस्तों मार्च सन 1962 को हर्याना के करनाल में हुआ था कलपना चावला के पिता का नाम बनार सिलाल चावला है और इनकी मा का नाम संजोती चावला है कलपना चावला अपने चार भाई बहनों में सबसे छोटी थी कलपना चावला ने अपनी प्रात्मिक शिक्षा टैगोर बाल निकेतन स्कूल से पूरी की थी इसके बाद साल 1976 में कलपना ने इंजिनिरिंग कॉलेज से एरोनाटिकल इंजिनिरिंग में बैचलर की डिगरी प्राप्त की और मास्टर डिगरी करते समय कलपना चावला की मुलाकात जिन पेर हरिसन से हुई और साल 1983 में कलपना ने जिन पेर से शाथी कर ली इसके बाद सन 1988 में युनिवर्सिटी ओफ कोलराडो बॉल्डर से कलपना ने एरो स्पेस इंजिनिरिंग में पीच डी की और इसी साल कलपना ने नासा के साथ काम शुरू कर दिया सन 1992 में कलपना चावला को अमेरिका की नागरिकता भी मिल गई और इसके बाद दिसमبر 1994 में कलपना चावला को अंतरिक्ष यात्रियों के पंधरवे समूह में शामिल कर लिया गया कल्पना की काबिलियत को देखते हुए नासानों ने 1996 में अपने पहले स्पेस मिशन के लिए चुन लिया कल्पना चावला को नासा के इस मिशन में विशेशग्य और प्राइम रॉबर्टिक आर्म आपरेटर के रूप में नियुक्त किया गया नासा के इस स्पेस मिशन ने 1999 सन 1997 को उडान भरी कॉलंबिया स्पेस शटल ने अमेरिका के कैनेडी स्पेस सेंटर से ये उडान भरी थी और इस मिशन में कल्पना चावला सहीत 6 क्रू मेंबर्स सवार थे इस मिशन का नाम था STS 87 इस स्पेस मिशन के दुरान कल्पना चावला ने स्पेस में 15 दिन और 16 घंटे बिताए और 5 दिसंबर 1997 को ये स्पेस शटल प्रत्वी पर सफलता पूर्वक वापस भी आ गया और इस मिशन के बाद कल्पना चावला अंतरिक्ष में जाने वाली पहली भारती मुल्की महिला बन गई इस मिशन की कामियाबी को देखते हुए नासा ने 2001 में अपने दूसरे स्पेस मिशन में कल्पना चावला को स्लेक्ट कर लिया और इस मिशन का नाम था STS 107 इस मिशन को शुरू करने से पहले ही कॉलम्बिया स्पेस शटल में बार बार कुछ खराबियां सामने आ रही थी और इन खराबियों के वज़े से इस मिशन की लांचिंग डेट को 18 बार आगे बढ़ाय गया और इस स्पेस शटल की सभी खराबियों को ठीक करने में फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से अपनी 28 उडान भरी जो कि इस स्पेस क्राफ्ट की आकरी उडान साबित होने वाली थी इस मिशन के दोरान पूरे 15 दिन 22 घंटे और 20 मिनट तक आंतरिक्ष में रहने के बाद एक फरवरी 2003 को जब यह स्पेस शटल वापस धर्ती पर आ रहा था तब धर्ती की वाईयू मंडल में प्रवेश करते ही सभी अंतरिक्ष यहात्री को एक जोरदार जटका लगा और उन्हें सांस लेने में परिशानी होने लगी उन्हें कोच समझ नहीं आया हवा का दबाव बढ़ने लगा आक्षिजन की कम ही होने लगी और सभी कुरू मेंबर बेहोश हो गए और उनके शरीर का तापमान एक एक बढ़ने लगा और सभी अंतरिक्ष यहात्रियों का खोन उभलने लगा और इस वज़े से शर्टल में ब्लास्ट होने से पहले ही सभी अंतरिक्ष यहातियों की दर्दनाक माध हो चुकी थी स्पेस्क्राफ्ट आउट ओव कंट्रोल हो गया और वायू मंदल की गैस तेजी से स्पेस्क्राफ्ट में घुसने लगी और स्पेस्टल पर बहुत ज्यादा डबाहो बढ़ने लगा और इसके बाद धर्ती से लगबग 63 किलोमेटर की दूरी पर स्पेस्टल में आग लग गई और यह दुए के बादल में बदल गया और इसके बाद जो बाद सामने है उसने सबको हैरान कर दिया नासा की जाच में ये पता चला कि इस हादसी की बज़े इंसुलेशन फॉर्म था इस इंसुलेशन फॉर्म को समझने के लिए हम स्पेस्टल में इस्तिमाल होने वाली कुछ चीजों को समझते हैं जिसमें हमें समझ में आएगा कि इंसुलेशन फॉर्म है क्या जिससे स्पेस्टल में अंत्रिक शातरी यातरा करते हैं उसे स्पेस्ट में पहुचाने के लिए रॉकेट का इस्तिमाल किया जाता है और इन रोकेट को भी धरती से बाहर ले जाने के लिए बहुत सारे फ्यूल की जरुद होती है और अब हम फ्यूल के बारे में जानते हैं ये फ्यूल दो तरह के होते हैं एक होता है लिक्विड फ्यूल और एक होता है हार्ड फ्यूल लिक्विड फ्यूल में लिक्विड आक्सिजन और लिक्विड हाइडरोजन का उपियोगी किया जाता है और ये फ्यूल बहुती कम तापमान के साथ लिक्विड फॉम में मौजूद होते हैं और फ्यूल के कम तापमान को मिंटेन करने के लिए फ्यूल टेंक को अंदर और बाहर दोनों तरफ से इंसुलेशन फोम से कवर किया जाता है ताकि बाहरी तापमान से फ्यूल का तापमान बिगड़ना जाए और इसके अलावा भी रॉकिट के बाहर एक बायो पैडरीम की एक्स्ट्रा लेर का इस्तिमाल किया जाता है और यहीं पर स्पेस शटल को अटेच किया जाता है इसलिए स्पेस शटल को सबसे ज़्यदा खत्रा हीट से होता है इसका तापमान लगबग 3000 डिगरी तक पहुँच और स्पेस शटल को इस intense heat से बचाने के लिए कई प्रिकार की coating लगाय जाती है। और इसके wings को ही heat से बचाने के लिए rain forest carbon panel का उप्योग किया जाता है जो इन wings को 3000 degree के तापमान से बचाता है। और सारी heat इसके अंदर चली गई। नासा के मदाबिक दुर घटना का असली कारण यह insulation form ही था। और इस बात को साबित करने के लिए नासा के विशेशग्यों ने कोलंबिया स्पेश अडल के wings का एक duplicate wing बनाया और एक insulation form का टुकडा तयार किया। और इस insulation form के टुकडे को लगबग 800 किलोमेटर प्रती गंटा की रफतार से बार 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 wings पर फैक का टेस्ट किया। और इस बात को पुखता किया गया कि insulation form के टुकडे के बिंक से टकराने से जो नुखसान हुआ यही कारण बना इस स्पेश अडलक में होने वाले ब्लास्ट का। इस हादसे में 10 साल बाद 17 जनवरी सन 2013 को कोलंबिया के प्रोग्राम मैनेजर बॉयन हेल ने एक ब्लाग में खुला सकिया था। यह भी कैना है कि नासा इस बात का अनुमान नहीं लगा पाया था कि स्पेश शेटल को कितना नुकसान हुआ था। और कुछ साइन्टिस्ट का ये भी कहना है यदि इस नुकसान की जानकारी स्पेस शेटल में बैठे यात्री को मिल भी जाती तो भी कोई कुछ नहीं कर सकता था और ये भी कहा जाता है कि नासा यह नहीं चाहता था कि मिशन पर सभी अंत्रिक शियात्री है सुनकर परिशान हो जाए और अपनी जिंदगी के अंतियम दिनों में ये सोच कर जियें कि हम भरने बाले हैं इसलिए शायद नासा ने अंत्रिक शिहात्री को ये नहीं बताया पांच फरवरी 2003 को भारत सरकार ने कलपना चावला के अभूत परोयोगदान को देखते हुए ये गोशना की कि सिरों के जितने भी मौसम संबंदित उपग्रह स्पेस में भेजे जाएंगे उनके नाम कलपना चावला की याद में कलपना सेटलाइट होंगे और इसके लाव भी कलपना चावला चातरवरती और कुछ अन्य चीजों में भी कलपना चावला का नाम रखा जाएगा और नासा ने भी कलपना चावला के समान में एक सूपर कंप्यूटर का नाम और मंगल ग्रह पर एक पहा नहीं हो तो लाइक कीजिए और ऐसे वीडियो देखने के लिए मारे चैनल को सब्सक्राइब सरूर करें धन्यवाद